हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Electronic Study यूट्यूब चैनल पर। सीटीईटी की परीक्षा आपकी, जैसा कि आप सभी को बहुत अच्छी तरीके से ज्ञात होगा कि 31 जनवरी 2021 को होने जा रही है। ऐसे में यहाँ पर काफ़ी कन्फ्यूज़न बना रहता है लैंग्वेज को लेकर के कि Language 1 में आपका, आपको क्वेश्चन कहाँ से कहाँ तक करने हैं। Language 2 आपका अगर कोई और सब्जेक्ट है, दूसरा है, इंग्लिश है, संस्कृत है, कुछ भी है, ऐसे में वो आपको कहाँ से कहाँ तक करना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपकी यही है, अगर आप सीटीईटी की परीक्षा देने जाते हैं, अगर आप इसमें गलतियां करते हैं तो लगभग आप 60 मार्क्स, ध्यान दीजिएगा, लगभग नहीं, सीधा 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 आपका 60 मार्क्स जो है आप गलत कर देते हो और ऐसे में सीटीईटी की परीक्षा पास करना जो है वो मुश्किल हो जाएगा। हमेशा हर साल ये गलतियां बच्चों के द्वारा होती हैं। एक बार फिर से पिछले साल भी मैंने जब 2019 का पेपर 20 में हुआ था, ऐसे में एक वीडियो के माध्यम से हमने इसके बारे में जानकारी दी थी। यहाँ पर भी आप लास्ट तक बने रहिएगा, उसको लेकर के हम बात करेंगे। यहाँ पर ये जो पेपर है आपका 2019 का है, पेपर 1। लास्ट तक आप बने रहेंगे तो आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएंगी। आप यहाँ से देख पा रहे होंगे, अगर मैं बात करूँ इसको लेकर के जो आपका पांचवें भाग में लिखा हुआ है, लिखा है प्रत्येक भाग 1 2 3 4 5 में है, जिसमें से 150 वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न आपका एक अंक का होगा। देखिए अब आपको करना क्या है, मैं एक एडमिट कार्ड को भी लेकर के बताऊंगा कि आपकी लैंग्वेज क्या है, अगर है तो आप कहां से कहां तक उस क्वेश्चन को करेंगे। सबसे पहली चीज़ जो पार्ट 1 है बाल विकास और शिक्षा शास्त्र, इसको आप प्रश्न संख्या 1 से लेकर के 30 तक आप सीधे सीधे सारे लोग जितने भी बच्चे हैं सभी लोग करेंगे। पार्ट 2 जो है मैथमेटिक्स का, इसको भी 31 से लेकर के 60 तक सभी बच्चे करेंगे। उसके बाद पार्ट 3 की बात होती है, एनवायरमेंटल स्टडीज़ की बात करते हो आप, जो पर्यावरणीय अध्ययन की, 61 से 90 तक सभी बच्चों को करना है। कहने का मतलब ये है आप जितने लोग पेपर देने जा रहे हो सभी लोग क्वेश्चन प्रश्न संख्या 1 से लेकर के प्रश्न संख्या 90 तक बिना पूछे आपको करते चले जाना है। इसमें कोई भी आपका जैसे कहते हैं ना कि चूज़ करना या कुछ ऐसा नहीं है। बात आती है आपकी पार्ट 4 और पार्ट 5 को लेकर के। यहाँ पर पार्ट 4 में लिखा हुआ है भाषा 1 और उसमें लिखा है अंग्रेजी और हिंदी। दूसरे में आपका जो भाग पांचवा है उसमें लिखा हुआ है भाषा 2 और उसमें लिखा हुआ है आपका अंग्रेजी या फिर हिंदी। यहाँ पर देख लेते हैं इंग्लिश में भी कुछ ऐसी ही चीज़ें हैं, वही चीज़ है इंग्लिश में कर दिया है बस। दोस्तों Language 1 में आप अपना जब एडमिट कार्ड उठाएंगे, Language 1 में अगर आपकी हिंदी लिखी हुई है, बहुत अच्छे से ध्यान दें, क्वेश्चन पेपर में भी मैं अभी दिखा दूंगा, एडमिट कार्ड में भी दिखा दूंगा। अगर Language 1 में हिंदी लिखा है तो ध्यान दें आप 91 से लेकर के 120 तक आप क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे। हिंदी वाला, इंग्लिश वाला मत कर दीजिएगा, अभी मैं दिखा दूंगा कि कैसे। दूसरी चीज़, अगर आपका Language 2 में इंग्लिश है, ध्यान दीजिएगा, अगर Language 2 में आपकी इंग्लिश है तो आप 121 से लेकर के 150 तक के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे।
ऐसे ही अगर Language 1 में आपकी इंग्लिश है तो आप इंग्लिश वाला 91 से 120 तक करोगे। Language 2 में अगर आपकी हिंदी है तो आप 121 से लेकर के 150 करोगे। अमूमन ये देखने को मिलता है Language 1 में आपकी हिंदी होती है और Language 2 में आप संस्कृत या फिर इंग्लिश ले लेते हो। तो ऐसे में चलिए एक बार हम देख लेते हैं। सबसे पहली चीज़, यहाँ पर सब कुछ आपका ऐसे ही चलता जाएगा। यहाँ से आपने शुरुआत की बाल विकास से, आप पूरा करते चले जाओ, ठीक है जी। यहाँ पर 30 मार्क्स का आपका बाल विकास यहाँ से कंप्लीट होता है। उसके बाद गणित का सेक्शन आता है पार्ट 2 में, इसको भी आप करते चले जाएंगे। 60 आपका यहाँ से कंप्लीट होगा, 60 मार्क्स तक। फिर उसके बाद क्या होगा, 60 मार्क्स आपके यहाँ पे कंप्लीट हो गए, 55 और 55 को लेकर के अगर मैं बात करूँ आपका ये रहा 60। हाँ जी, उसके बाद आता है आपका पर्यावरणीय अध्ययन को लेकर के हम बात करते हैं। कुछ नहीं करना है, इसको भी आपको सीधे सीधे सभी बच्चों को इसको करते जाना है, कोई भी यहाँ पर रुकावट नहीं होनी चाहिए आपकी। फटाफट सवालों को करते जाइएगा। किसी एक क्वेश्चन पर अगर क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आता है तो आपको वहाँ पर रुकना भी नहीं है। अब देखिए क्या आया, पार्ट 4 में लिखा है Language 1 इंग्लिश। अपना एडमिट कार्ड आप उठाएंगे, अमूमन अक्सर Language 1 हिंदी होती है। अगर आपकी Language 1 में, Language 1 में अगर आपकी इंग्लिश लिखी है तो आप 91 से शुरुआत कर देंगे। कहाँ से? इस 91 से। Language 1 में जैसा कि मैंने बताया अक्सर हिंदी होती है, तो आपको ये सेक्शन नहीं करना है। अगर आप ये करते हो तो 30 मार्क्स आपके यहाँ से चले गए। 30 मार्क्स तो यहाँ से जाएंगे ही जाएंगे। नेक्स्ट वाला जो 30 मार्क्स है पेपर 2 का, वो भी आपका गलत हो जाएगा। तो आपको पार्ट 4 अभी आपको फिर से हिंदी वाला मिलेगा। देखते हैं यहाँ पे नीचे, आ, ये रहा 120 और अब लिखा हुआ है आपका पार्ट 4 भाषा 1 हिंदी। तो Language 1 में अगर आपकी हिंदी है तो आपको यहाँ से करना है दोस्तों, इंग्लिश वाला नहीं करना है। मतलब ये रहा आपका 91, यहाँ से आपको आंसर करना है। फिर बात आती है Language 2 को लेकर के। अगर Language 2 में आपकी, ध्यान दीजिएगा, इंग्लिश है तो उसको लेकर के भी बात कर लेते हैं। 120 से कंप्लीट होता है। Language 2 में आप देख पा रहे होंगे पार्ट 5 में अगर आपकी इंग्लिश है तो आप इस सेक्शन को कंप्लीट करेंगे, यहाँ आप इसका आंसर करेंगे। सब बाकायदा लिखा हुआ है, आपके एडमिट कार्ड पर लिखा हुआ है। एडमिट कार्ड को बहुत अच्छे से ध्यान दीजिएगा क्या कुछ बातें वहाँ लिखी हैं। और फिर ये आपका कहाँ तक जाएगा जब आप बात करते हो 150। अच्छा, किसी का अगर Language 2 में हिंदी दिया हुआ है, मैं Language 1 नहीं बोल रहा हूँ, मैं Language 2 बोल रहा हूँ, हिंदी है तो वो इस चीज़ को करेगा। चूँकि आप Language 1 में हिंदी कर चुके हैं तो ये वाला सेक्शन आप बिल्कुल से नहीं करेंगे। बात कर लेते हैं संस्कृत वालों की। तो संस्कृत वालों को बहुत अच्छे से इस बात की जानकारी होनी चाहिए। यहाँ पे उनको मैं बता दूं कि स्टार्टिंग में जब आप यहाँ पर बात करते हो, सबसे शुरुआत में जहाँ से आप क्वेश्चंस की शुरुआत करते हो, 91 से लेकर के आपका 120 और 121 से लेकर के जब आप बात करते हैं 150 तक, थोड़ा सा वहाँ पर विचार कर लेते हैं चल के।
यहाँ पे जो आप देख रहे हो इस तरीके से, तो आपको ये जो Language 1 Language 2 की जो बुकलेट है आपको एक ही पेपर 1 उसी में मिलेगी, आपको पेपर में ही मिल जाएगी। लेकिन जो संस्कृत की आपकी बुकलेट होती है वो अलग से दी जाती है। ध्यान दीजिएगा, अगर संस्कृत Language 1 में आपका है तो आप क्वेश्चंस 91 टू 120 तक अटेम्प्ट करोगे, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है। अगर Language 1 में संस्कृत लिखी है तो, लेकिन अक्सर केसेस में ये होता है कि आपकी Language 2 संस्कृत होती है, तो दोस्तों आपको जो अटेम्प्ट करना है 121 से लेकर के 150 तक आपको अटेम्प्ट करना है। कहाँ तक? 121 से लेकर के आपको 150 तक अटेम्प्ट करना है। अगर वीडियो समझ में नहीं आया है तो एक बार आप इसे फिर से देख लीजिएगा। थोड़ा सा यहाँ पर हम चलते हैं और बात कर लेते हैं किस तरीके से जो आप एडमिट कार्ड में आपके क्या कुछ चीज़ें लिखी हुई होती हैं और वहाँ से कैसे आप पहचान कर सकते हो। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मीडियम ऑफ क्वेश्चन पेपर, तो वो हिंदी लिखा हुआ है, उससे आपको मतलब नहीं है। यहाँ पर देखिए लैंग्वेज ऑफर्ड 1 और लैंग्वेज ऑफर्ड 2, देखिए क्या क्या लिखा हुआ है। लैंग्वेज ऑफर्ड 1 है हिंदी, तो आपको 91 से 120, लैंग्वेज ऑफर्ड 2 में इंग्लिश है तो 121 से 150 आपको करना है। संस्कृत Language 2 में है, ध्यान दीजिएगा संस्कृत Language 2 में है तो 121 से 150 अलग से बुकलेट मिलेगी, उसमें से आपको करना है। तो ये था पूरा जो है आपका सीटेट एग्जाम को लेकर के लैंग्वेज को कैसे आप चूज़ करेंगे। यहाँ से अगर कोई भी आप गलती करते हैं 60 मार्क्स आपके यहाँ से चले जाएंगे, इस चीज़ का पूरा ख्याल रखिएगा। बाकी जो भी चीज़ें थी वो मैंने आपको बता दी हैं कि क्या कुछ आपको लेकर के जाना है। कोई आपका और सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। शेयर कर दीजिएगा इस वीडियो को अपने दोस्तों सहपाठियों के साथ में, और यहाँ पर कुछ अच्छा लगा हो तो लाइक करके जाइएगा। जल्द ही मिलते हैं एक और वीडियो के साथ में। Thanks for watching.